आज के एपिसोड में हम डिसकस करेंगे इंसेन आम्स वक आउट जैसे मेरे जो जादा तर जो व्यूवर्स है सब यंग है और सब को बहुत अच्छे आंस तो इसलिए मैंने एक specialized arms workout प्लान किया हुआ है जैसे आप सब को पता है मुझे old school workout करना पसंद है तो मैं जो पहले से करते आ रहा हूँ उसी में से कुछ जो best exercises मुझे पसंद है उसके हिसाब से मैंने एक schedule बनाया हुआ है तो आज के एपिसोड में हम धीरे धीरे सारी चीज़े देखेंगे और एपिसोड के last में एक जो special tip दूँगा जिससे आपको बहुत अच्छा फायदा होगा पहले ही मैं बता दूँ जैसे आप arms का workout करते हैं जिनके arms grow नहीं हो रहे है तो उसका main reason होता है आपका mind-muscle connection नहीं बनता क्योंकि arms के लिए बहुत important चीज़े ही है आपका जब proper mind-muscle connection बनेगा तब ही आपके arms grow होंगे तो आज के एपिसोड में हम देखते हैं कि कौन-कौन से workout करते हैं और इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है तो arms के workout के लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे warm-up करेंगे चाया push-ups लगा सकते है चिन-ups लगा सकते है आपने arms को थोड़ा सा warm कर लिजिए फिर जो पहरा variation रहेगा that is आप close grip जो bench press लगाते है बेकास पहले आम triceps train करेंगे उसके साथी साथ biceps करेंगे triceps पहले बड़ा muscle होता है biceps के comparison में तो मैं आप सबको पहले से ही बताते हैं आया हूँ कि पहले जो बड़ा muscle है उसको train करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे पहले लेंगे तीन सेट आपके जो bench press होते है close grip वो लेंगे साथी में हम लेंगे barbell curls तीन मलब first एक सेट इसका लेंगे alternate में एक bicep का सेट लगाएंगे तो पहला जो सेट हुआ आपका close grip bench press और साथ में आप लगाएंगे barbell curls आपको दिख रहा होगा यहाँ पर तो यह रहा आपका पहला variation second variation में आप करेंगे skull crusher यह दूनों जो मैंने बताए close grip bench press और जो आपका skull crusher है यह आपके compound exercises है जिससे आपका mass building होगा अच्छा तो पहले आप लगाएंगे skull crusher साथी में आप लगाएंगे preacher curls जो आप machine में भी लगा सकते है या rod में भी लगा सकते है जैसा bench में जो preacher bench रहता है उसमें भी लगा सकते है इसके बाद दो जब आपके compound exercise होगे इसके बाद जो third exercise रहेगा वो रहेगा reverse push down तो यह पहले आप एक operation रहेगा वह आप करेंगे overhead जो double and dumbbell करते हैं वह करेंगे तीन सेट और साथ में alternate में cable curls जैसे लेते हैं वह करिएगा जिससे कि होगा इसमें आपको maximum life stress आता है आपके biceps पर तो बहुत अच्छा ग्रो करता है और पाच्वा जो मेरा सेट है डाट इस single hand triceps curls करेंगे और साथी म last but not the least आप करेंगे stretching जो जाधा तर लोग नहीं करते हैं और इससे बहुत अच्छा फाइदा होगा stretching के लिए आप क्या करेंगे जो आपके roller रहता है उसको आप biceps और triceps में रब करेंगे wall में रखके आपको दिख रहा होगा कुछ ऐसे ही करेंगे because जाधा तर लोग stretching करते ही इसके बारे में आपको जाधा कुछ जानना है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए और मुझे इंस्टा पर फॉलो करिए यहीं कहीं लिंक आ रहोगा वहां जाके आप मुझसे डारेट कोशन पूस सकते साथी में सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा है रेट कलर हुआ है आप तक है सब्सक्राइब यारा बटन हानला है